तो फिन यहां पर Infosys जो फिन अपने लास्ट को एक्स्टेंड कर दी यह फिन यहां पर आपको सभी में दिखाने वाला है कि कौन कौन से साइट्स पर देखने को आये हैं कि इंफोसिस ना इनाउंस कर रहाई 55,000 को लेकर और एनिक रेज्टेंड की लोग ब्रांच के लोग इसमें होने वाले हैं अपलाई करने के लिए फॉर दिवेश फेट्वेश को इसमें अपलाई करने के लिए और cash के लिए 2,49,000 थे फिर आपका 2,79,000 थे फिर आपका 2,79,000 राइट नाओ दिसम्बर ते लोने हाइरिंग कर रहा था 2,59,000 और अभी करेंटली जो है 55,000 और यहाँ पर फेर्शस का हाइरिंग होने वाला जिसमें पर एक मेच के बच्स चांसे हो 22,21 बाच्च के दे ला था अब को रहा हुइं . रहा हम आपका 2,50 इनली ने यहा थी फ्ली ने कर रहे है। चाहर हम आगे स्कते लिए इसे के अब तो है गिन फेरेयं कर देखने मिल ह्ताइरिंग तर देखने को सेक्ते आवरा है depiction. इनली यहाँ 50 like 50,000 okay 55,000 they are hiring okay currently अपर यहां भी आप देख सकते हो, okay मैं अपर नेश्ट करता हूँ Infosys plan to hire 55,000 for final 22 as part of global graduate requirement drive details inside, okay, तो यहां पर आप लोग देख सकते हो, okay तो यहां पर hiring भी देखने को आप यहां पर देखने को मिल रहा हूँ, आपका यहां पर अभी से को वर्मा जो कि मेंटर है, okay यहां पर देखने को मिल रहा हूँ, 2019, 2020, 2021, 2022 role of system engineer आपका होने वाला friend, ठीक है आपके बच्ट आपके पास friend, जो है आपके पास आपके दो दिन आपके पास है, okay करने का apply करने का apply करने का आपके पास दिखने को मिल रहा हूँ, कोन-कोन से लोग जो है इसमें eligible होने वाले है, वो के B, B.T, M, E.M.T, के discipline में M, C, M, C के लोग eligible होने वाले है और आपका B, C, B, C, B, C वाले लोग और यहां आपके डेपलोमा के लोग भी में eligible होने वाले है, आपका कोई active backlog नहीं अच्छी है और आपका 6.5, 6.3.6 Lp होने वाला system engine के लिए और 2.22 Lp होने वाला operation executive के लिए ठीक, और इसका preparation में वीडियो अल्यडी बना चुका हूँ अब आप लोग यूट्यूब पर search चेक आउट कर सकते हो, ठीक है